उत्तर प्रदेश के जलाब बरेली में रात को तीन बजे सोते समय दिवार गिरने से पांच लोग दब गए दो वच्चों की मौत हो गई तीन घायल हो गए घायलों को सरकारी अस्पताल में बरती कराया दोनों शवों को पुलिस ने पोस्माटम को भेजा थाना फरीदपुर के महला खललपुर निवासी उमेश कश्यब अपने परिवार के साथ सो रहा था रात में बारिश हो रही थी बारिश के दौरान लगबख तीन बजे पड़ोसी की कच्ची दिवार गिर जाने से पूरी परिवार दब गया जिसमें दो वच्चे की मौत हो गई वा तीन लोग गायल हो गए रात में करीव तीन बजे बारिश हो रही थी उसी दवरान वजे प्रकाश्चिंग की पड़ोसम खड़ी जर जर अवस्ताम दिवाल वो गिर गई शपर कूपर उपर उसमें जब पूरा गाव आया उसकी वा दो बच्चे तुरंत ही खतम हो गए तीन लोग गायल है इसकी मौत हो गायल है अमर्टू एक पांच साल का है जी दूसरी लड़की है उसका नाम प्रियंका प्रियंका वो जो एदो साल की है और उमेश एटाइस साल उनकी उमर है उनकी पतनी वो सुमन नाम है उनका वो भी वो एक बेटा है उसका नाम गोरा वो साथ साल का वो भी घाया है यह जो जो लगता है यह लोग मजदूरी करते थे जिए प्रकाश शिंग की है परोश जी जी कची दिवाल थी अब पुराने जमाने बनी वही थी काफी मोटी दिवाल थी जोगार वनने कर दो अधिकारी बखर अधिकारी आए थे लेकपाल वगएरा आए थे थाने से स्वत्र साफ गए थे दरोगाजी भी गए थे कि रोड क्या नाम है अपका आशा कहा रहती है हम तुहीं बरेली के रहने वाले मेरा सत्राल खलपूर का है यह मेरे जिठावनी की बच्चे है मैं उनके घर की परिवार की में सब्स चोटी बहुए हुए उसमें मगान गिर गया कल शाम की तीन रात की तीन बजे उसमें बच यह बारिश का मासम था तब यह मकान गिर गया था रात के तीन बजे अब वो परोसी की दिवाल थी वो पूरी गिर गई हमारे घर की तरफ उसके बाद में जो परोसी थे उनसे कहा गया था कि आप यह दिवाल से कराई है उन्होंने एक बार भी आप्शन नहीं उठाया और तो रात की तीम बजी दिवाल गिर गई है वो मकान पर उसमें मेरे जिठानी की दोनों बच्चे गाहिर है जिसमें एक बहुती बहुत हालत सीरी से दिमागी चोट आई उस पर कितने बच्चों की डैत हो गई है क्या नाम है उनका नाम सुमन है यह मजदूरी करते हैं किसान आती है क्या लिंटर था यह खपड़ेल गिरी होई थी पूरी चपर पड़ा हुआ था पूरा परोसी उनका तो ठाकूर है वो नाम तो मैं अभी मैंने आपको बोला था परोसी है ठाकूर हो गए चार करते हैं आती है